नमस्कार, मैं पवन कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको rajasthan gram sevak भर्ती का एग्जाम पैटर्न व पूरा ऑफिशियल syllabus टॉपिक वाइज बताऊंगा, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी कर देना। दोस्तों, gram sevak 2016 का जो पूरा पेपर है वो सॉल्यूशन सहित हम चैनल पे पहले ही अपलोड कर चुके हैं। यदि आप वो पेपर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन व कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस वीडियो के बाद एक बार जो पिछला पेपर है वो जरूर देख लें, ताकि आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और किस सब्जेक्ट से किस प्रकार के क्वेश्चन है वो पूछे जा रहे हैं, जो कि इस बार के एग्जाम के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न और syllabus को लेकर। सबसे पहले हम इसका एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं। तो इसमें जो प्रश्न पत्र होगा वो जो होगा अधिकतम 100 अंकों का होगा। इसके अंदर 120 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 100 अंकों के लिए और 2 घंटा की समय अवधि दी जाती है। सभी क्वेश्चन है वो मल्टीपल चॉइस के होते हैं, यानी ऑप्शनल क्वेश्चन होते हैं और सभी का अंक 12 है वो समान रहता है। इसमें नेगेटिव मूल्यांकन भी होता है, यानी अगर आप गलत कोई भी आंसर करते हो तो उसका 1/3 अंक काट लिया जाता है, ठीक है। और इसके दोस्तों जो स्पेशल कंडीशन है वो ये है कि इस परीक्षा में आपको कम से कम है वो 40% अंक लाने आवश्यक है। अगर आप 40% से कम अंक लाते हैं, कट ऑफ के अंदर आपका नाम है, तो आपको नियुक्ति है वो नहीं दी जाएगी। यानी कि कम से कम आपको अगर ये जॉब चाहिए तो कम से कम आपको 40% अंक लाने ही होंगे, ठीक है। ये हो गया दोस्तों इस एग्जाम इसका पैटर्न। अब हम बात कर लेते हैं इसका syllabus को लेकर। तो syllabus के अंदर कई है वो इसमें शामिल किए गए हैं, तो मैं आपको पूरे सब्जेक्ट वो बताऊंगा। इसके अलावा मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैथ और रीजनिंग का जो gram sevak का जो पूरा syllabus रहेगा वो हम इस चैनल पे आपको करवाएंगे, और जीके बाकी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर आपको इस चैनल पे हम करवाते रहेंगे। तो आप अपनी बेहतर तैयारी के लिए चैनल से के साथ जरूर जुड़े, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इसका syllabus. तो जो टॉपिक इसमें फर्स्ट दे रखा है सब्जेक्ट है वो है करंट अफेयर, यानी समसामयिक विषय, जिसके अंदर राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो भी प्रमुख है, जो गवर्नमेंट इश्यू हो रहे हैं, कोई भी घटनाएं हो रही है और जो खेल जगत के समाचार है उनसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बात आई है कि करंट अफेयर कितना सफिशिएंट रहेगा, तो कम से कम एटलीस्ट आप 6 महीने का करंट अफेयर है वो मान के चले। इससे ज़्यादा है आप 6 से 12 महीने का करंट अफेयर है वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। 2016 का आप पेपर देखोगे तो 2016 का करंट अफेयर पूछा गया है, तो आप इसमें एक बार वो पेपर देख लेंगे, तब आपको पता चल जाएगा किस प्रकार के करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो करंट अफेयर कम से कम आपको 6 माह का करंट अफेयर है वो पढ़ना ही होगा। इसका जो सेकंड अपना जो सब्जेक्ट है वो है भूगोल और प्राकृतिक संसाधन, जिसके अंदर विश्व की जो विस्तृत भौतिक विशेषताएं, महत्वपूर्ण स्थान, पर्वत और महासागर, ये आपका टॉपिक फर्स्ट हो गया। टॉपिक सेकंड है भारत के पारिस्थितिकी एवं वन्य जीव, इसका जो टॉपिक थर्ड है वो है राजस्थान का प्राकृतिक भूगोल, राजस्थान की जलवायु, वनस्पति, मृदा क्षेत्र, विस्तृत भौतिक खंड, जनसंख्या, बेरोजगारी, दरिद्रता, सूखा, अकाल एवं मरुस्थलीकरण की समस्या से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये हो गया आपका तीसरा टॉपिक। चौथा है जिसमें राजस्थान के प्राकृतिक संसाधन में खान और खनिज, वन, भूमि, जल, पशु संपदा एवं वन्य जीव एवं संरक्षण से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपका हो गया भूगोल से संबंधित पूरा आपका जो सिलेबस है। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया कि भूगोल का आपका ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे और मॉडल पेपर हम इसके जो उपलब्ध करवाते रहेंगे ताकि आपको पता चलता रहेगा किस प्रकार के क्वेश्चन वो आ सकते हैं। ठीक है, वो सब हमारी जिम्मेदारी है, आप सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जो इसका तीसरा सब्जेक्ट है वो है राजस्थान, भारत और राजस्थान के विशेष संदर्भ के साथ कृषि और आर्थिक विकास है। इसके अंदर जो राजस्थान की खाद्य एवं वाणिज्य फसल, कृषि आधारित उद्योग, मुख्य सिंचाई एवं नदी घाटी की परियोजनाएं, मरुस्थल एवं बंजर भूमि के विकास के लिए परियोजनाएं, वृहद उद्योग, जनजातीय और उनकी अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपका हो गया तीसरा सब्जेक्ट है। चौथा सब्जेक्ट है जो कि इतिहास एवं संस्कृति यानी हिस्ट्री एंड कल्चर। इसके अंदर जो आपको भारत और राजस्थान की जो कुछ प्रमुख स्मारक है उनका और साहित्य कृति और इतिहास और संस्कृति से क्वेश्चन आएंगे। जो टॉपिक दे रखी है वो है आपको जनजाति और उनकी अर्थव्यवस्थाएं, फिर है बोली और साहित्य, संगीत, नृत्य और रंगशाला, धर्म, आस्था, संप्रदाय, संत, कवि, योद्धा संत, लोक देवता और लोक देवियों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला टॉपिक है वो है हस्तशिल्प का और इसका जो लास्ट टॉपिक है वो है मेले, त्योहार, रूढ़ियाँ, वस्त्र एवं आभूषण, उनके लोक एवं जनजातीय पहलुओं के विशिष्ट संदर्भ से सहित इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों जो हमने अभी ये चार जो हमारे सब्जेक्ट डिस्कस किए हैं इनका वेटेज है वो ज़्यादा रहेगा, यानी लगभग बाकी जो आपको आगे जो सब्जेक्ट दे रहे हैं उनका आधा वेटेज है, यानी साठ लगभग साठ क्वेश्चन है इनसे पूछे जाएंगे। ठीक है, बाकी आगे जो आपको सब्जेक्ट दे रखे हैं ये दो पार्ट है, ये आपकी रीजनिंग के अंदर है। इसमें आपको साधारण मानसिक योग्यता और तर्क शक्ति है, विश्लेषणात्मक योग्यता, ये पार्ट हम पूरा का पूरा इस चैनल पे आपको करवाएंगे, तो इस बात की आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। फिर अगला सब्जेक्ट है जिसके अंदर आपको हिंदी, हिंदी की ग्रामर, अंग्रेजी की ग्रामर, हिंदी की ग्रामर और गणित, ये दसवीं लेवल का जो भी मैथ है और हिंदी और इंग्लिश है इन दोनों की ग्रामर और जो मैथ का बेसिक नॉलेज है वो आपको जो टेंथ क्लास तक की मैथ होती है उसका होना चाहिए। तो इसकी भी आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, मैथ का भी पूरा सिलेबस है इस चैनल पे आपको करवाया जाएगा। ठीक है, अगला है राज्य, जिला, तहसील, पंचायत स्तर पर राजस्थान में प्रशासनिक जो भी ढांचा है यानी पंचायती राज, इससे संबंधित क्वेश्चन होंगे। अगला जो आपका सब्जेक्ट है वो है कंप्यूटर का आपका जनरल नॉलेज होना चाहिए, इससे भी पाँच दस क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। पूरा एक बार वो सिलेबस देख लें, आपको पूरा इस बात का जो मतलब कंफर्मेशन हो जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने के सब्जेक्ट के क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, मैंने बता दिया कि आपको जो पहले चार्ट दे रखे हैं इनका वेटेज आधा है। ठीक है, बाकी आपका हिंदी, इंग्लिश जो मैथ है, इससे दस दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इनका जो सिलेबस है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, आपको ये पहले इन पे ज़्यादा फोकस है वो करना है। दोस्तों इसके अलावा सैलरी इसकी क्या रहेगी, ठीक है, प्रोबेशन पीरियड के अंदर सैलरी क्या रहेगी, प्रोबेशन पीरियड के बाद में सैलरी क्या रहेगी, प्रमोशन किस प्रकार होता है, वो भी डिटेल में आपको जल्द वीडियो बनाकर दे दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।